Good morning children, welcome to Hindi class. बच्चों, आज हम पार्ट तीन का भाग दो पढ़ने जा रहे हैं. भाग एक में आपने देखा था पार्ट तीन अनोका धंके में एक मनु बहन है. आप देख सकते हो यहाँ पर मनु बहन यहाँ पर है मनु बहन और यहाँ पर है गादी जी. मनु बहन ने जो पत्थर था वो जुलाहे के घर भूल गई थी. यह है जुलाहा, वीवर, जो कपड़ा बनाता है. तो मनु बहन यह जो पत्थर जो गादी जी अपने पैरों को साप करते थे, उस पत्थर को मनु बहन जुलाहे के घर पर भूल गई थी. She forgot that stone in जुलाहा साओ, उस पर गादी जी ने कहा था कि तुम जुलाहे के घर जाओ, you go to the जुलाहा साओ and get the stone back. But the condition is you will go alone, तुम अकेले ही जाओगे. इस पर मनु बहन बहुत डर गई. गांधी जीन से कहा, मनु बहन ने पूछा, किसी स्वयम सेवक को साथ ले लूँ, क्या मैं किसी स्वयम सेवक, स्वयम सेवक मतला बच्चों जो social service करते हैं, जो स्वयम से दुसरों की सेवा करते हैं, जो service करते हैं, help करते हैं, दुसरों के उनको कहते हैं स्वयम सेवक. तो मनु बहन नोई पूछा, can I take a volunteer or any social person along with me? तो बापु ने कहा, क्यों? तो गांधी जी बापु मतलब गांधी जी ने कहा, क्यों? Why? Why you want to take anybody with you? You have to go alone. ये गांधी जी ने कहा. मनु चुप रह गई. मनु वस silent. ये नहीं कह सकी कि अकेले जाते डर लगता है. But she couldn't say that it is afraid to go alone. वो बतानी पाई. गांधी जी को कि मुझे डर मतलब getting scared. तो उसको डर लगता है, वो बतानी पाई. क्यों उसको डर लगता है? Why she is getting scared? बात यह है कि नौवा खली में नारियल और सुपारी के जंगल थे. The reason is, children, नौवा खली, you know, that place where the Gandhiji and Manubhan were staying, वो नौवा खली है. वो प्लेस का नाम नौवा खली है. तो उस नौवा खली में नारियल और सुपारी के जंगल थे. नारियल means, you see here, children, नारियल, coconut trees. नट, सुपारी, जो पान के लिए यूज करते हैं, people are using this with the पान, सुपारी. तो वो जो नौवा खली प्लेस है, वहाँ पर किसके जंगल थे, कौन से ट्रीस थे सबसे ज़्यादा, नारियल और सुपारी के. So, there were coconut and nut forest in the नौवा खली. कोई भी रास्ता भूल सकता था, क्योंकि वहाँ पूरा forest था, तो कोई भी रास्ता भूल सकता था. And even could have forgotten the way. इसके अलावा, Manu जब 15-16 साल ही की तो थी. And except this, the Manu was only 14-16 years old. Akeli कभी कहीं गई नहीं थी. She didn't go alone anywhere. वो Akeli कभी कहीं नहीं गई थी. She didn't go anywhere alone. लेकिन बापु के क्यों का जवाब उससे देते नहीं बना. But she couldn't answer when Bapu asked her क्यों? Why can't go? Bapu asked to her. Then she didn't answer. वो जवाब नहीं दे पड़ी. उसके बाद, जिस रास्ते से वे लो आये थे, उसी रास्ते पर चल पड़ी. So, then she decided, Nan, she has to go to the Julaha's house and find out the stone. So, जिस रास्ते से वे आये थे, the way by which those people came, started on the same way this girl. Because she didn't know the way, how to reach to the Julaha's house. So, what she did, how the previous day, they both, Bapu and Manu, both they weren't, no, the same way. She has started on that same way. पैरों के निशानों को, तो वो जुलाहे के घर, जो थी न, पैरों के निशानों को देखती, खोजती, वहां, किसी ना किसी तरह अगले गाउं में पहुँची गई. और उसन्ये एक और आइडिया अपनाया, क्या था, पैरों के निशानों को. पैरों के निशानों मतलब, फुट्प्रिंट. She was looking at the footprint and she followed that वो पूरे पैरों के निशानों को खोशती हुई वो क्या है अगले गाउं तक वो किसी ना किसी तरह अगले गाउं तक पहुँची गई तो क्या हुआ? Somehow she reached to the next village वो पहुँच गई जुलाहा के घर जुलाहा उसके घर तक पहुँच गई जुलाहा का घर भी मिल गया and she found the जुलाहा's house उसको मिल गया लेकिन उस घर में बुडिया रहती थी लेकिन वहा कौन रहती थी? बुडिया बुडिया मतलब कौन बच्चो? ओल लेडी बुडिया अर जो थी एक बुडिया रहती है ना? the old lady lived in that house तो उसने मनु को देखते ही पहचान लिया की वह वही लड़की है जो बापू के साथ कल उसके घर में ठहरी थी वेन इस ओल लेडी है इस गर तो उसने पहचान लिया उसने पहचान, पहचान मतना रिकोगनाइज शी रिकोगनाइड मनु और सेंग बापू के साथ जो गल बापू के साथ जो ठहरी थी उसने पहचान लिया उसने बड़े सनेह से मनु का स्वागर किया और से वेलकम्ड अर विद रिकोगनाइज उसने सनेह से सनेह मतना रिकोगनाइज इक तो बापू पर खीच और फिम तुसरे इ इतना ऱमबा पैदल सफर वन इस अगर उन बापू कीज मतलरा इंगर इ вн कीज इए गुसा तो वन इस अगर उन बापू छ लूब conceived बापू कीज вам और सीज इक रिकोगनाइब वापू Such a long walk So she is getting Eated उसको बहुत ही टाइड लग रहा था Manu का बुरा हाल था Manu was in a bad state She getting tired उसने बुडिया को अपने आने का कारण बताया And she told the old lady Why she come to here बुडिया बेचारी को क्या पता था की पत्थर का वह टुकडा इतना अन्मोल है मतलब How does the poor old lady know that the piece of stone is so precious अन्मोल, precious Anybody know that stone is so precious लेकिन गांधी जी को वो stone चाहिए He wants that तो उसले वो पत्थर का टुकडा था She that girl Manu told to that old lady I want the stone which I left yesterday here But the old lady what she did उसने तो उसे कूडे के साथ कहीं फेक दिया था उसने कूडे के साथ क्या किया उसको फेक जादा She has thrown that stone with the litter वो dust के साथ वो लिटर के साथ वो फेक दी थी लेकिन क्या क्या दोनों मिलकर ढूंडने लगी And though both both started searching for the stone दोनों मिलकर ढूंडने लगी They were searching for the stone भागी की बात है Luckily बहुत भागी की बात है उनका लग है कि पत्थर मिल गया And they got the stone उनका पत्थर मिल गया Manu की खुशी का ठिकाना न रहा Manu की खुशी का ठिकाना न रहा Manu was very happy खुशी का ठिकाना न रहा Children This is one proverb ये मुहावरा है It is a proverb It means बहौत खुश होना खुशी का ठिकाना न रहा Means बहुश होना So Manu was very happy उसको पत्थर मिल गया, that stone she got सुबा साडे साथ बजे मनु घर से निकली थी तो कितने बजे वो घर से निकली थी? Morning, वो निकली थी मनु left the house at 7.30 साडे साथ बजे, वो घर से निकली थी लोटी तो एक बज चुका था वो जब रिटन हुई, तो कितना बज चुका था? It was 1 p.m. afternoon when she was returned वो वापस जब आई, तो afternoon 1 हो गया था 15 मील चलना पड़ा था She had to walk 15 miles उसको चलना पड़ा था वो वो की थक कर चूर हो गयी थी Because she walked at such a long distance थक कर चूर हो गयी थी She got tired, बहुत थक थी She was tired भूख भी बडे जोरों से लगी थी And she is hungry also She is getting hungry भूख means hunger वापस सीधे बापु के पास पहुंची और उनके गोद मेवा पत्थर डालकर रो पडी और वो जो वन सीधे बापु के पास पहुंची She reached Bapu directly दम सीधे डालकली वो बापु के पास पहुंची और उनकी गोद मेवा पत्थर गोद मतला लब उनकी गोद मेवा पत्थर डालकर रो रोने लगी She started crying तो गांधी जी को कैसा लगा How did गांधी जी feel when this girl finished her task What the Gandhi जी said to her When she finished the task How did Gandhi जी feel That we will know in next video Children, next part Okay आज का भाग यहीं का खतम होता है आपका ग्रीव कारी Homework है Shabdaad लिखो आपको Shabdaad लिखना है खीज, जुन्जलाहट Irritation जुन्जलाहट खीज, गुस्सा अन्मोल, अमूल्य Precious प्रश्ण और उत्तर लिखो गांदी जी ने मनू को पत्थर खोजने के लिए कहा भेजा गांदी जी ने मनू को पत्थर खोजने के लिए जुलाहे के घर भेजा मनू ने जुलाहे के घर तक पहुँचने का क्या तरीका अपनाया मनू ने जुलाहे के घर कैसे गई वो उसको तो रास्ता पता नहीं था न She didn't know the way, then what she did उसके पास कौन सा आइडिया आया मनू पैरों के निशानों को देखती, खोजती, जुलाहे के घर तक पहुँच गई उसका आइडिया क्या था? कि पैरों के निशानों को, पैरों के निशान मतलब फुट्प्रिंट्स वो footprints को follow करते हुए वो जुलाहे के घर तर पहुँच गए तो बच्चों ये meanings और ये questions answers सब्दात और प्रश्णुत्तर को आपको अपनी notebook में एक बार लिखना है तो बच्चों आज की जो कच्छा यहीं समाप्त होती है अगली कक्षा में हम लोग फिर मिलेंगे दन्यवाद